साथियों नमस्कार, मैं Dpsharma आप सभी विद्यार्थियों का पुनः आधार सीरीज के अंदर स्वागत करता हूं। साथियों, आधार सीरीज जो लगातार आपकी वास्तव में जो आप चाह रहे हो वैसे ही कार्य कर रही है, शानदार सा कलेक्शन आप सबके लिए साथियों आधार सीरीज हमारी करके ला रही है। तो आज हम लोग हमारे जीके का ऐसा चैप्टर राजस्थान जीके का, आप देखोगे इतिहास में बहुत सारे ऐसे शासक हुए जिन्होंने अपने पिताजी को मार दिया, और पिताजी को जिन्होंने मार दिया उन शासकों को बोला जाता है पितृहंता शासक, यानी पिताजी को मारने वाले शासक कौन से कौन से हैं जिन्होंने अपने पिता को मारा और पिता को मारकर इन्होंने अपनी सत्ता हासिल की। ऐसे हमारे बहुत सारे शासक हुए, उन तमाम शासकों को आज की क्लास में हम लोग देखने वाले हैं। तो साथियों, शुभ काम में बिल्कुल भी देरी नहीं करनी चाहिए और आज के सेशन में हम लोग पितृहंता शासकों के बारे में साथियों देखने वाले हैं। चलो तो हम लोग आज की इस क्लास को शुरू करने जा रहे हैं। तो सभी साथी क्लास को लाइक और शेयर करने में बिल्कुल भी कमी ना छोड़े। हर अलग-अलग वंश में, अलग-अलग क्षेत्र में कौन-कौन यहाँ पर पितृहंता शासक हुए, जरा उनके बारे में देखते हैं। जैसे साथियों, एक वंश है जिसको गुर्जर प्रतिहार वंश के नाम से जाना जाता है। साथियों, प्रतिहार वंश भी इसी को बोला जाता है और गुर्जर प्रतिहार वंश भी इसी को बोला जाता है। और इस गुर्जर प्रतिहार वंश के अंदर जो शासक यहाँ पर आता है, गुर्जर प्रतिहार वंश के अंदर जो हमारे पास शासक होगा, उस शासक का नाम है प्यारे विद्यार्थियों मिहिर भोज। मिहिर भोज नाम का एक शासक हुआ। इस मिहिर भोज ने, इस मिहिर भोज ने अपने पिता को मारकर शासन प्राप्त किया था और इनके पिताजी का नाम था रामभद्र। इन्होंने अपने पिता रामभद्र के साथियों हत्या की थी, जबकि मिहिर भोज एक महानतम शासक है। महानता से धड़ले से कार्य किया साथी उन्होंने, और जिस तरीके से अपने आप को महान बनाया, गजब के शासक इन्होंने। पितृहंता, देख कई बार क्या होता है, पिताजी काम का नहीं होता है, बेटा उस हिसाब से पिताजी को ठोक के शासक बन जाता है। कई बार ये होता है कि पिताजी अच्छे होते हैं, बेटा ही निकम्मा होता है, बेटा ठोक देता है, तो कई बार गड़बड़ हो जाती है। पितृहंता शासक में आप देख रहे हो, एक तो रामभद्र हुआ, मिहिर भोज, इस रामभद्र को मारकर मिहिर भोज हुआ प्रतिहार वंश में। दूसरा आपके पास है चौहान वंश। चौहान वंश में भी एक शासक हुआ अजमेर के चौहानों में। जब आप लोग अजमेर के चौहान पढ़ते हो तो एक शासक आता है जिसका नाम है जगदेव। साथियों, ये जगदेव ने अपने पिताजी को मारा और इसके पिताजी का नाम था अर्णोराज। अब अर्णोराज तो एक नंबर आदमी था, अर्णोराज तो बहुत तगड़ा आदमी है, अल्टीमेट आदमी है साथियों, गजब का आदमी था, लेकिन ठोक दिया। अब इसके बाद में अपने और आगे बढ़ते हैं तो अपने पास आता है मेवाड़ में, और मेवाड़ में हम लोग पढ़ते हैं तो मेवाड़ में एक वंश था जिसको बोलते हैं सिसोदिया।
मेवाड़ के सिसोदिया वंश के अंदर हम देखते हैं तो एक शासक है जिसने अपने पिताजी को मारा है और उस शासक का नाम है उदा। उदा ने अपने पिता को मारे। इसका पिताजी बहुत नेक आदमी था और इनके पिताजी का नाम था महाराणा कुंभा। साथियों, महाराणा कुंभा की अपन लोग बात करते हैं तो महाराणा कुंभा एक युग पुरुष के रूप में रहे थे और इनके बराबर आज तक आर, आज तक कोई आर्किटेक्चर नहीं कर पाया। अब आते हैं साथियों राठौड़ शासक। राठौड़ों की राजस्थान के अंदर तीन अलग अलग शाखाएं रही है और हम लोग जिस राठौड़ की बात करते हैं तो हम ये स्पेशली मारवाड़ राठौड़ की बात करते हैं। तो मारवाड़ के राठौड़ों में दो शासक हुए, एक हुआ मालदेव, यह आदमी ग्रेट है, यानी कुछ जगह तो बेटे ही खूब थे, कुछ जगह ठोकने वाले ठीक थे। मालदेव के पिताजी का नाम था, इन्होंने अपने पिताजी को मारा, इनका नाम था गंगा या गांगदेव, एक ही बात है, गांगदेव या गंगा, इन्होंने इस तरह से सलटा दिया। अब आप देखते जाओ, मैं आपको कुछ तकड़ी बात बताता हूं, जरा सुनना। प्रतिहार शासक मिहिर भोज, इनको भोज के नाम से भी जानते हैं और मिहिर भोज फर्स्ट के नाम से भी जानते हैं। रामभद्र को मारा, ये अप्रोक्स आठ सौ तैतीस से छत्तीस, छत्तीस ईस्वी के आसपास की बात है, आठ सौ छत्तीस ईस्वी के आसपास मार दिया था। मिहिर भोज का दादा था नागभट, नागभट के नाम से मिहिर भोज का दादा था, तकड़ा आदमी था नागभट सेकंड, और नागभट सेकंड की वजह से ये शासक बना है, ये शासक बनने वाली रीत। अब इसके क्या है, मिहिर भोज के जो काका बाबा थे ये लड़ते थे आपस में, गृह क्लेश चलता था। इस गृह क्लेश के कारण ही मिहिर भोज के दादाजी नागभट सेकंड ने गंगा में कूदकर सुसाइड किया था और बाद में तीन एक साल शासक रहा। इसने कई बार कहा है मेरे को शासक बना दे रहा है, पाओ पापा, पापा जी माने नहीं तो पापा जी माने नहीं तो बेटा जी ने सलटा दिया, आ लो काम खत्म है एकदम, मतलब इस तरह से प्रोग्राम सलटा दिया। चौहान वंश, चौहान वंश में अर्णोराज नाम का राजा है, अच्छा आदमी। अर्णोराज के तीन बेटे हैं। अर्णोराज के तीन बेटों में एक का नाम है जगदेव सबसे बड़ा, दूसरा बिसलदेव जिन्हें विग्रहराज चतुर्थ के नाम से जानते हैं, और तीसरा सोमेश्वर। ये तीन भाई आपस में। लेकिन क्या है कि सोमेश्वर तो ननियाल रहता था और बीच वाला विग्रहराज था सबसे बड़ा जगदेव। जगदेव शराबी प्रवृत्ति का था, दारूडिया किस्म का आदमी था, दारू पीता था। अब भाई अर्णोराज ने कहा कि जो अच्छे काम करेगा उसको मैं शासक बना दूंगा। अच्छे काम विग्रहराज ठीक कर रहा था, विग्रहराज की घोषणा कर दी, बोला आगामी शासक इसको बनाएंगे। जगदेव ने सुबह पी के पौआ, तो दारूडिया आदमी है, जाके पिताजी को पूछा ऐसे कैसे उसको, उसको शासक कैसे बनाया, मैं बनूंगा शासक। नशे में था, बोला बेटा तू लक्षण तेरा ठीक नहीं है। तो गुस्से के अंदर जगदेव ने बाप के तलवार ठोक दी और पिताजी एक्सपायर हो गए। तो पितृहंता शासक यहाँ पर जगदेव है, पिताजी की हत्या कर दी अर्णोराज की। ये बात है लगभग ग्यारह सौ।
पचास ईस्वी के आसपास की बात है, ग्यारह सौ पचास के आसपास। हाँ, सिसोदिया वंश, और सिसोदिया वंश के अंदर अपन लोग यहाँ देखते हैं उद्दा। यही महाराणा कुंभा वाली सीन था। महाराणा कुंभा का एक बेटा था जिसका नाम था रायमल, और एक था उद्दा। वही बात, रायमल ठीक काम कर रहा है तो रायमल के शासक बनने की घोषणा कर दी। घोषणा करते ही अब सुबह सुबह क्या कुंभाजी मंदिर जाया करते थे, भगवान शिव की पूजा किया करते थे। बोला शिव जी के मंदिर में जा रहा, कुमशा मंदिर में और कुंभलगढ़ में पड़ता है ये, और उस मंदिर के पास पृथ्वीराज सिसोदिया की छतरी भी तो है वहाँ। उद्दा उद्दा आया, बोला पापा जी राजा तो बनौला मैं बनूंगा। बोला बेटा तू लक्षण तेरे ठीक नहीं है। तब इसने भी जब पिताजी ने मना कर दिया तो गुस्से में आकर इस व्यक्ति ने भी अपने पिताजी को तलवार मार दी। और ये पंद्रह सौ लगभग चौदह सौ अड़सठ के लगभग की बात है। देखो प्रकृति न्याय करती है, गलत कर रहे हो प्रकृति न्याय करेगी। उद्दा ने काम अच्छे नहीं किए, लक्षण ठीक नहीं थे इस उद्दा के। पांच साल बाद इस उद्दा के ऊपर बिजली गिर गई थी साथियों। बिजली गिरने से एक्सपायर हो गया, एकमात्र शासक है, बिजली गिरने से ही एक्सपायर हो गया उद्दा। प्रकृति न्याय करती है, अच्छे आदमी को मारा तो प्रकृति न्याय करती है भैया, सलटा देती है, फूंकनी निकाल देती है। प्रकृति बहुत खतरनाक होती है, प्रकृति मौका सबको देती है, बख्शती किसी को भी नहीं है, याद रखना ही है। अब आया राठौड़। राठौड़ा में मालदेव, मालदेव आदमी तकड़ा है। अब पिताजी है गंगदेव जी, नशा करते हैं, फीम खाते हैं। इसने कहा पापा जी नशा छोड़ दो। कई बार समझाता था पापा जी नशे मत किया करो यार, अच्छी बात नहीं है, नशे करने वाले आदमी की वैल्यू नहीं होती है। पापा जी के मान जे ना, पापा जी माने नहीं, पापा जी माने नहीं। तो एक दिन बताते हैं कि मेहरानगढ़ के अंदर वो मालिए में थे ऊपर जो रोके के पास खड़े थे, ये पापा को समझाने जा रहा था, बोला पापा जी मान जाओ यार। अब इतिहासकार थोड़ी सी मतभेद करते हैं इसमें, अलग अलग तरीके की बात करते हैं। कोई बोलता है कि बेटे ने धक्का दिया था, और कोई बोलता है कि वो अपने बेटे को देखकर घबरा गया था, बोला फिर सुनाएगा आते ही। तो नशे में कंट्रोल नहीं हुआ, पैर पार मार्बल पे कोई फिसल गया और वो जो रोके से ऊपर से नीचे आपड़ा धड़ाम। जो ऊपर से जब गंगा जी आके पड़े और ऊपर ऊपर से झांक रहे थे तो गंगा मालदेव था, तो लोगों ने अनुमान यही लगाया जो दरबार में रहने वाले थे, बोला ओ सलटा दिया भी अपने बाप को, ऊपर वो खड़ा है। इसलिए आरोप किस पर लग गया? मालदेव पर आरोप लग गया कि मारवाड़ का पितृहंता पहला शासक मालदेव है। पर मारवाड़ के राठौड़ों में एक और हुआ जिसने पितृ हत्या की है, अपने पिताजी को मारा है। तो आप मुझे कमेंट करके बताओगे मारवाड़ के पितृहंता दूसरे शासक कौन से जिन्होंने अपने पिताजी को मारा है। एक बात और बता दूं मैं, जरूरी नहीं है पिताजी को मारने वाले बुरे भी हों, कुछ कुछ बेटे ही, कुछ बाप ही खराब होते हैं। जैसे ये रामभद्र काम का आदमी नहीं है ना, गंगा भी बताते हैं काम का आदमी नहीं है, ये दो काम के दो काम के नहीं है।
तो मालदेव देखो मारवाड़ राठौड़ों का सबसे महानतम शासक भी साबित हुआ। यदि ये बुरा होता तो महानतम कभी नहीं बन पाता, यदि ये बुरा होता तो कभी महानतम नहीं बन पाता। तो प्रतिहारों का सबसे महानतम शासक भी यदि कोई है तो मिहिर भोज है, और राठौड़ों का सबसे महानतम यदि कोई शासक है तो भी साथियों आपका मालदेव है। तो इस तरह से आपने इतिहास के देखे, ये पितृहंता शासक है। पितृ पुत्रहंता, माता का भी नाम आता है, मानबाई का नाम बताते हैं जिसने अपने पुत्र को मारा था। पुत्र का नाम क्या है कमेंट करके आप बताओगे। तो साथियों इतिहास है, इतिहास में इतिहास के पन्नों पे अजीबोगरीब घटनाएं होती रहती है। तो आज आपने कवर किए इतिहास के पितृहंता शासक जो पिताजी को मारकर शासक बने थे। अगली क्लास में फिर मिलते हैं नई आधार सीरीज में। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।